साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं, बिट्टा जी जुड़ चुके हैं। नमस्कार सर। सर, जिस तरीके से इस जघन्य अपराध को अंजाम दिया गया है, कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं। तालिबानी तरीके से एक शख्स को मौत के घाट उतारना, ये तरीका, ये पूरा जो मामला सामने आया है, कई संगीन सवाल। आपकी पहली प्रतिक्रिया जी न्यूज को चाहिए, दर्शकों को चाहिए।
देखो मैडम, ऐसा है, अगर किसान आंदोलन में किसान के आंदोलनकारी नेताओं का कंट्रोल ही नहीं, कभी लाल किला में तिरंगे झंडे का अपमान हो जाता है, कभी खालिस्तान के नारे लगते हैं, कभी कहते इंदिरा गांधी मारी थी, कभी कहते नरेंद्र मोदी को मार देंगे, कहीं कृपानें निकाली जाती हैं, कहीं कत्लेआम हम कर देंगे। और आज आपने बिल्कुल सही कहा, मुझे शर्म आती है, मैं इस कौम का एक पापी सा सरदार हूं। ये गुरु महाराज ने हमारी जो जो पगड़ी है ना, ये कुर्बानियों से मुफ्त में हमें पगड़ी मिली है, सजी हुई पगड़ी। हमारे गुरु साहबान, हिंद की चादर गुरु तेग बहादुर महाराज, चांदनी चौक, उनके साहबजादे गुरु गोविंद सिंह महाराज के दो नियों में चनवा दिए गए, हजारों कुर्बानी हुई, आरोपित चनवा दिया गया, काट दिया गया, नस नस काट दिया गया। किसके लिए? मानवता के लिए, मजलूमों के लिए। हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, रास्ते में जाता हुआ कोई भी व्यक्ति हो, और हिंदुस्तान के लिए। क्या कहते थे हमारे गुरु साहबान चांदनी चौक में गुरु महाराज गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर पूरे हिंदुस्तान की चादर कहते थे। और ये पापी लोग बाना पा करके सिक्खी का आज सिक्खी को बदनाम कर रहे हैं पूरी दुनिया के अंदर। लाल किला की घटना अभी भूले नहीं है हम। लाल किला की घटना हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के खून से बुना हुआ, खून से तिरंगा झंडा, और एक तरफ राष्ट्रपति जी झंडा लहरा रहे, प्रधानमंत्री जी खड़े, और एक तरफ उस लाल किला में तिरंगे झंडे का अपमान होता है। पर हमारे हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री किसानों के आगे झुके या ना झुके? झुके तो सिख कौम के आगे झुके, उस मार्शल कौम के आगे झुके, उनकी कुर्बानियों के आगे झुके। हमने क्या दिया? रोज कोई ना कोई कभी रास्ता बंद कर दो, कभी कत्लेआम कर दो। कहां है टिकैत? आज टिकैत से पूछना चाहता हूं, लाइए मेरे सामने टिकैत को। ये मेरी बहन रो रही है सामने, आप दिखा रहे हैं, लाइए टिकैत को सामने। और वहां पे यूपी के अंदर लखनपुर में चार हिंदू भाई मारे गए, चार किसान भाई मारे गए। अरे आग लगाने वाला कौन है? ये लाशों पे राजनीति करता है टिकैत। अगर आप आंदोलन को नहीं संभाल सकते, अगर आंदोलन की अगुवाई सही तरीके से नहीं कर सकते, तो छोड़ दीजिए आंदोलन को, घर में बैठ जाइए आप। हम भी रैलियाँ करते थे यूथ कांग्रेस के प्रेसिडेंट होकर के, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, यूपी, लाखों की भीड़ इकट्ठी करता था मैडम मैं। पुराने इतिहास को वीडियो निकाल लीजिए। चौधरी साहब जी टीवी देखते थे।
बिट्टा साहब, कोई भी आयोजन, कोई भी आंदोलन इस तरह के जघन्य अपराध को अंजाम तक पहुँचाने की अनुमति नहीं देता है। बहुत दुखद है वो तस्वीर जो सामने आई है।
नहीं देते।
दस महीने से आंदोलन चल रहा है, आतंकियों के पोस्टर्स का पाया जाना, देश विरोधी नारेबाजी होना और एक शख्स को तालिबानी तरीके से मौत के घाट उतारना, ये ऐसे संगीन सवाल हैं जो लगातार सामने आ रहे हैं।
मैं देखो नहीं,
और साथ ही साथ जो एफआईआर अब तक सामने आई है, उसकी कॉपी सामने आई है, उसमें ये तस्वीर भी सामने आई है कि जो कुछ वीडियोस के आधार पर देखिए, जहाँ पर ये जघन्य अपराध होता है वहाँ पर कुछ निहंग लोग जो है बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। इसका जिक्र जो है एफआईआर में शामिल है। जिन लोगों ने सूचित किया है वो लोग पुलिस को कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। एक सुनियोजित तरीके से इस अपराध को अंजाम दिया गया होगा या नहीं, वो जाँच का विषय है। लेकिन इस संगीन अपराध की अनुमति कोई भी कानून, कोई भी आंदोलन, कोई भी शख्स, कोई भी धर्म नहीं देता है।
बिल्कुल नहीं देता। देखो, आपके पास वीडियो है या नहीं है, कौन थे ये कत्लेआम करने वाले? मेरे पास वीडियो है, मेरे पास वीडियो है, ये सामने देखिए वीडियो को, वीडियो मेरे पास है, ढूँढने की जरूरत क्या है? अपराधी हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, और क्या वीडियो में क्या दिखा रहे जो मेरे पास वीडियो आई है मैडम, ये हिंदू था, इसको किसी ने भेजा था, मतलब हिंदू सिख को झगड़ा कराना, किसान आंदोलन की आड़ के अंदर हिंदू भाई, अगर हरमंदर साहब में आप रिकॉर्ड करके देखिए, हमारे सिख कौम से ज्यादा पूरी दुनिया से हिंदू अपनी फैमिली के साथ नमस्तक करता है। कौन नहीं आता है वहाँ पे? मेरे कई दोस्त आते हैं, मैं वहाँ उनका अरेंजमेंट करता हूँ। किसी का जन्मदिन है, किसी का बच्चे का कोई कार्यक्रम है, वो वहीं जाके आशीर्वाद देता है। हिंदू सिख कहाँ से ये लोग लाने की कोशिश करते हैं?
बिट्टा साहब, यानी कि सांप्रदायिक सौहार्द को चोट पहुँचाने की नापाक कोशिश है आंदोलन की आड़ में।
आखिर में कौन से?
बीते 10 महीने में किसान आंदोलन के नाम पर देश ने बहुत दुखद तस्वीरें देखी हैं और उसी की एक दुखद तस्वीर हम आज देख रहे हैं, जब आज विजयदशमी का त्योहार है और एक बर्बरतापूर्वक हत्याकांड को अंजाम दिया जाता है। कौन ये लोग थे, कहाँ से आते हैं, क्या मंतव्य था, क्या प्राइम मोटिव था, ये जाँच का विषय है। लेकिन ये और ऐसी हर तस्वीर की चौतरफा भर्त्सना हो रही है। लेकिन साथ ही साथ जो मानवीय मूल्य है उसको सीधी चोट है ये तस्वीर। सामाजिक मूल्यों को चोट पहुँचाने की एक नापाक कोशिश है। जाँच होती रहेगी, लेकिन उसका क्या जिसका कोई आपराधिक बैकग्राउंड नहीं है। क्या वजह थी? बिट्टा साहब, मैं लौटूँगी आपके पास। इस बीच एक ऑडियो सामने आया, आपको बताएँ, जब हम आपको मृतक लखबीर सिंह का आखिरी ऑडियो अब हम आपको मृतक लखबीर सिंह का अंतिम ऑडियो सुनवाते हैं, जिसमें वो उसके साथ हुई बर्बरता कर रहे लोगों से गुहार लगा रहा है। वो बार बार उसे छोड़ने की अपील कर रहा है, लेकिन उसकी सुनवाई नहीं होती है। इस वारदात का वीडियो बेहद विचलित करने वाला है, इसलिए हम आपको लखबीर सिंह का सिर्फ ऑडियो सुनवा सकते हैं। इससे अंदाजा आप लगा लेंगे आसानी से कि उसके साथ किस हद तक बर्बरता हुई है। सुनिए जरा,
ਭਾਈ ਆਖਰੀ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦੋ ਮਹਾਰਾਜ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ।
ਹਾਂ ਕਾਹਦੀ ਗੱਲ?
ਮੈਂ ਦੋ ਮਿੰਟ ਥੱਲੇ ਤਾਰ ਦੋ ਵੇਲ।
ਨਹੀਂ,
ਆਖਰੀ ਇੱਛਾ ਦੱਸ ਦੇ ਜਿਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਭੇਜਿਆ ਸਾਲਿਆ ਤੂੰ
ਇੱਛਾ ਹੀ ਦੱਸ ਦੇ।
ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਮੇਰੀ।
ਤੂੰ ਗਲਤ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਤੇਰੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਵੱਜਣੀਆਂ ਸਿਰ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਫੂਕ ਦੇਣਾ ਇੱਥੇ।
ਤੂੰ ਤੂੰ ਚੀਮੇ ਦਾ ਨਾ
ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਨੂੰ ਮੜਾ ਜਿਹਾ ਥੱਲੇ ਲਾ ਦੋ।
ਭੈਣ ਚੋਦਾ ਤੂੰ ਗਲਤ ਬੋਲਦਾ ਸਾਲਿਆ।
ਨਹੀਂ,
ਸਹੀ ਦੱਸ ਬੰਦਾ ਕਿਤੇ ਕੋਲ।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਰੂਪ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦੇਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਥੱਲੇ ਲਾ ਦੋ।
ਥੱਲੇ ਤਾਂ ਲਾਵਾਂਗੇ, ਤੂੰ ਅਸਲੀ
ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਦੱਸਣਾ ਤੂੰ।
ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦਾਂ।
ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ।
ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਨੂੰ
ਹਾਂ, ਬਾਣੀ ਤੂੰ ਦੇਖ ਪੁੱਤ, ਐਂ ਲਟਕਾਉਣਾ ਤੈਨੂੰ ਐਂ ਜਦ ਤੱਕ ਤੇਰੇ ਸਾਹ ਹੈ।
ਜਿਵੇਂ ਨਸ਼ੇ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ।
क्या कहेंगे आप बिट्टा साहब?
देखो, पहली बात तो मैडम आपके चैनल ने बड़े जल्दी से जल्दी इस तरीके को और भी चैनलों ने इस तस्वीर को सामने दिखा दिया और उसका नाम बता दिया लखबीर सिंह, सरदार लखबीर सिंह। बाई वे हमें ढूँढने में दिक्कत आ जाती। लखबीर के आगे अगर कुमार होता, सिंह ना होता, दोपहरे का दिन आप ही बोल रहे हैं आज त्योहार कौन सा है, तो मेरा आपसे एक सवाल है, आग लगती या नहीं लगती? बाई वे हरियाणा के गाँव के लोग आ जाते कि हमारे आदमी को मार दिया, तो क्या होता? आग तो लग जाती पूरे देश के अंदर। पंजाब में आतंकवाद की शुरुआत कहाँ से हुई थी? मैं अमृतसर का रहने वाला हूँ, अपनी आँखों से देखा है वो सीन। एक मंदिर के अंदर गौ माता के सिरों को काट करके, माँ गौ माँ कहते हम, सिर झुकाते काट करके मंदिर में फेंक दिया गया। किसने फेंका? खालिस्तानी थे। किस लिए फेंका? हिंदू सिख फसाद होगा। हुआ। कितने लोग शहीद हुए? छत्तीस हजार। हिंदू भाई कितने शहीद हुए? उन्नीस हजार। कत्लेआम हुआ, पंजाब बर्बाद हो गया। छोटी सी गलती, गाँव माता का सिर काट के मंदिर में फेंक दिया। आग अभी तक जारी है और आग यहाँ तक पहुँची।
बिट्टा साहब देखिए, धर्म कोई भी क्यों ना हो, संप्रदाय कोई क्यों ना हो, शख्स कोई भी क्यों ना हो, ये ऐसी हर तस्वीर, ऐसी कोई भी बर्बरता, क्रूरता, इस तरह के जघन्य अपराध को अनुमति नहीं देती है। इसी बात पर हमारा जोर है सर। देखिए, जाँच होती रहेगी, पुलिस अपना काम करती रहेगी, लेकिन जो ऑडियो हमारे सामने आया है इस शख्स की शिनाख्त के तौर पर, वो अपने आप में निश्चित तौर पर सवाल खड़े करती है, और क्यों ना खड़े करे। इस तस्वीर से हर कोई विचलित हो चुका है। जो खबर सामने आई है, हमें पढ़ने में दिक्कत हो रही है, जिसके साथ ये हुआ होगा उसके परिवार पर उस पर क्या बीती होगी सर।
एक बात सुनो, नहीं
बिट्टा साहब, मैं लौट रही हूँ आपके पास।
मैं एक, एक।